नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel crazy study point पर। तो देखिए आज हम भौतिक विज्ञान के प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे हुए क्वेश्चंस की सीरीज यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम SSC CPO 2020 में पूछे हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा मात्रक वही मात्रा मापता है जो एसआई इकाई पास्कल द्वारा मापी जाती है। तो देखिए जो पास्कल है वो दाब की एसआई यूनिट होती है। तो देखिए दाब को मापने का मात्रक क्या-क्या होता है। तो देखिए दाब की इकाइयाँ पास्कल, इसके अलावा देखिए बार, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, इसके अलावा टोर, ये सभी जो हैं वो दाब को मापने की इकाइयाँ होती हैं। तो देखिए कौन सा मात्रक है जो दाब को मापता है, तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो टोर है वो भी दाब को मापने की इकाई होती है। इसके अलावा यदि हम बात करें जूल की, तो जो जूल है वो कार्य या ऊष्मा की इकाई होती है, न्यूटन जो है वो बल की इकाई होती है और जो वाट है वो शक्ति को मापने का मात्रक होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, दो पिंडों के तापमान में अंतर 30 डिग्री सेंटीग्रेड है तो डिग्री फ़ारेनहाइट में यह अंतर कितना होगा। तो देखिए तापमान को आपस में परिवर्तन करने का जो सूत्र है वो इस प्रकार है। तो यहाँ पर देखिए यदि हमें टेम्परेचर को एक यूनिट से दूसरी यूनिट में कन्वर्जन करना हो तो फॉर्मूला होता है C upon five equal to होता है एफ माइनस बत्तीस बटे नौ बराबर होता है के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे नौ। तो हमें देखिए यहाँ पर सेंटीग्रेड से फ़ारेनहाइट में चेंज करना है तो हमें इसका यहाँ पर यूज करना होगा। तो यहाँ पर देखिए सी की वैल्यू दे रखी है हमें थर्टी अपॉन में फाइव और ये बराबर होगा एफ माइनस बत्तीस और बटे में नौ। तो यहाँ से देखिए पाँच से कैंसिल आउट हो जाएगा छः बार, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो छः को नौ से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी फोर और ये इक्वल होगा एफ माइनस बत्तीस के। तो यदि हमें फ़ारेनहाइट में वैल्यू को यहाँ पर फाइंड आउट करना है तो माइनस का थर्टी टू इस साइड आके प्लस का हो जाएगा, तो यहाँ से फ़ारेनहाइट में ये वैल्यू हो जाएगी फिफ्टी फोर प्लस थर्टी टू। तो इनको यदि हम ऐड करेंगे तो ये आएगा एट्टी सिक्स। तो जो वैल्यू डिग्री सेंटीग्रेड में थर्टी है वही फ़ारेनहाइट में कितनी होगी, एट्टी सिक्स फ़ारेनहाइट होगी। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, मिलिकन के तेल बूंद प्रयोग में तेल की बूंदों पर एक ऐसा बल आरोपित किया जाता है जिसकी प्रकृति निम्न में से किस श्रेणी में नहीं आती है। तो देखिए सबसे पहले तो हम देखेंगे कि मिलिकन का तेल बूंद प्रयोग होता क्या है।
तो देखिए सन 1909 में रॉबर्ट मिलिकन और हार्वे फ्लेचर ने इलेक्ट्रॉन पर उपस्थित आवेश का मान ज्ञात करने के लिए एक प्रयोग किया जिसे तेल बूंद प्रयोग कहते हैं। सामान्यतः कोई भी तेल की बूंद अपने द्रव्यमान के कारण गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव से नीचे गिर जाती है। तो देखिए एक तो मिलिकन का तेल बूंद प्रयोग में गुरुत्वाकर्षण बल काम करता है। इसके अलावा देखिए लेकिन यदि इस तेल की बूंद को आवेशित कर दिया जाए तो इस तेल की बूंद के गिरने को विद्युत क्षेत्र द्वारा रोका जा सकता है, मतलब विद्युत क्षेत्र भी इसमें कार्यरत होता है, क्योंकि इस स्थिति में विद्युत बल द्रव्यमान बल को संतुलित कर देता है। आरोपित विद्युत बल का मान तेल की बूंद के आकार पर निर्भर करता है। यदि तेल की बूंदें अधिक बड़ी अर्थात अधिक द्रव्यमान वाली हो तो इन्हें संतुलित करने के लिए अधिक विद्युत बल आरोपित करना पड़ता है। तेल की बूंद का द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए इन्होंने हवा के श्यानता का उपयोग किया जो स्ट्रोक के नियम का पालन करती है, मतलब इसमें श्यानता फैक्टर भी काम करता है। तो चलिए हम हमारे क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखिए हम देख सकते हैं यहाँ पर कि मिलिकन के तेल बूंद प्रयोग में विद्युत स्थिति का भी यूज होता है, गुरुत्वाकर्षण बल भी काम आता है और श्यानता फैक्टर भी यहाँ पर कार्य करता है। तो किस श्रेणी में नहीं आता है? तो स्थिर चुंबकीय श्रेणी इसके अंतर्गत नहीं आती है। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा कि फेमटो का अर्थ है 10 की घात। तो देखिए जो फेमटो है वो 10 की घात माइनस पंद्रह को हम फेमटो कहते हैं। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा भी देखिए आपको यहाँ पर कुछ परफिक्स हैं जो टेन की पावर के, वो आपको ध्यान रखने हैं। तो चलिए हम डिस्कस करते हैं इनको। तो देखिए सबसे पहले हम टेन की पावर प्लस में हो तो उन्हें हम क्या क्या कहते हैं। तो देखिए यदि दस की पावर एक होती है तो वो डेका के नाम से जाना जाता है। ऐसे यदि दस की पावर दो हो तो उसको हम हेक्टो कहते हैं। दस की पावर तीन हो तो किलो उसका परफिक्स होता है। ऐसे ही दस की पावर छः हो तो मेगा, दस की पावर नौ हो तो गीगा, दस की पावर बारह हो तो टेरा, दस की पावर पंद्रह हो तो पेटा, दस की पावर अठारह हो तो उसे एग्जा, और दस की पावर इक्कीस हो तो उसे जेटा, और दस की पावर चौबीस हो तो उसे योटा कहते हैं। ऐसे यदि दस की पावर माइनस में हो तो जैसे दस की पावर माइनस एक हो तो डेसी, दस की पावर माइनस दो हो तो सेंटी, दस की पावर माइनस तीन हो तो मिली, दस की पावर माइनस छः हो तो माइक्रो, दस की पावर माइनस नौ हो तो नैनो, दस की पावर माइनस बारह हो तो पिको, ऐसे दस की पावर माइनस पंद्रह हो तो उसे फेमटो, दस की पावर माइनस अठारह हो तो एटो, और दस की पावर माइनस इक्कीस हो तो जेप्टो, और दस की पावर माइनस चौबीस हो तो उसे हम योक्टो के नाम से जानते हैं। तो ये सभी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, सीधी रेखा में चलने वाली वस्तु द्वारा उत्पन्न की गई शक्ति ज्ञात करने के लिए बल को गुणा किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर जो हमारी शक्ति होती है वो बराबर होती है डब्ल्यू अपॉन टी। कार्य करने की जो दर होती है उसी को हम क्या कहते हैं, शक्ति कहते हैं। तो देखिए कार्य क्या होता है हमारा, बल गुणा विस्थापन होता है, तो एफ इंटू एस और अपॉन में टी। तो यहाँ पर देखिए यदि सीधी रेखा में गति हो रही है तो उसका जितना विस्थापन होगा वही उसकी क्या होगी, डिस्टेंस होगी। और देखिए विस्थापन बटे समय, यही क्या होता है हमारा वेग होता है। तो हम इसको यूं भी लिख सकते हैं एफ इंटू वी। तो यदि हमें सीधी रेखा में चलते हुए पिंड की शक्ति हमें निकालनी है तो जो बल है उस बल को यदि हम वेग से गुणा कर दें तो हमें क्या मिल जाएगी, शक्ति प्राप्त होगी। तो बल को हमें किससे गुणा करना होगा, वेग से गुणा करना होगा। यदि हमें शक्ति निकालनी है तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि कोई वस्तु 10 दोलन प्रति सेकंड करती है तो किलो हर्ट्ज में इसकी आवृत्ति क्या होगी। तो देखिए जो प्रति सेकंड जो दोलनों की संख्या होती है वही हमारी क्या होती है, आवृत्ति होती है। तो प्रति सेकंड जो दोलनों की संख्या होती है उसी को हम आवृत्ति कहते हैं। तो यहाँ पर जो आवृत्ति है वो कितनी हो जाएगी, 10 हर्ट्ज हो जाएगी। लेकिन इसी को हमें किलो हर्ट्ज में निकालना है तो इसको हमें क्या करना पड़ेगा, 1000 से भाग देंगे तो ये जो है वो किसमें चेंज हो जाएगी, किलो हर्ट्ज में। तो 10 को 1000 से यदि हम डिवाइड करें तो आएगा zero point zero one kilo hertz. तो यदि आवृत्ति को हमें किलो हर्ट्ज में निकालना है तो ये हो जाएगी 0.01। तो आपको ध्यान रखना है कि जो आवृत्ति होती है वो जो आवर्तकाल होता है, टाइम पीरियड होता है, उसकी अपोजिट होती है। या हम यूँ कह सकते हैं कि प्रति सेकंड जो दोलनों की संख्या होती है वही हमारी क्या होती है, आवृत्ति होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा एक्शन एट ए डिस्टेंस बल है। तो देखिए एक्शन एट ए डिस्टेंस बल जो है वो गुरुत्वाकर्षण बल को कहा जाता है। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक अश्व शक्ति लगभग वोट के बराबर होती है। तो देखिए एक अश्व शक्ति जो है वो 746 वोट के बराबर होती है। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन ने कहा है कि लगभग बराबर होती है, तो लगभग हम 746 के 750 बोल सकते हैं। तो यहाँ पर एक अश्व शक्ति जो है वो लगभग 750 वोट के बराबर होती है। वैसे अश्व शक्ति जो है वो 746 वोट के बराबर होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, बादल रहित दिन में एक खुले मैदान में खड़े होने पर किस समय आपकी परछाई सबसे छोटी बनेगी? तो देखिए सूर्य जिस समय हमारे ऊपर होगा उस टाइम जो हमारी परछाई होती है वो बिल्कुल क्या होती है, छोटी बनती है। तो ठीक दोपहर 12 बजे हमारी परछाई जो है वो क्या होगी, सबसे छोटी बनेगी। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसके कंपन केवल विषम हार्मोनिक्स की उत्पत्ति करते हैं? तो देखिए जो खुला ऑर्गन पाइप होता है खुले ऑर्गन पाइप में सम और विषम दोनों हार्मोनिक्स बनते हैं, सम और विषम दोनों प्रकार के हार्मोनिक्स बनते हैं, जबकि जो बंद ऑर्गन पाइप होता है उसमें केवल विषम हार्मोनिक्स ही बनते हैं। तो यहाँ पर एक बंद ऑर्गन पाइप के अंदर जो है एक वायु स्तंभ के केवल विषम हार्मोनिक्स ही बनेंगे। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, धातुओं से होकर होने वाली विद्युत चालकता को इलेक्ट्रॉनिक चालन कहा जाता है। और यह तो देखिए जो धातुओं की विद्युत चालकता होती है उसमें यदि हम टेम्परेचर को बढ़ाते हैं, टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो उसकी जो विद्युत चालकता होती है वो क्या होती है, घट जाती है। लेकिन जो अर्धचालक होते हैं, अर्धचालकों में ये उल्टा होता है कि यदि हम अर्धचालकों में टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो उनकी विद्युत चालकता जो है वो भी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। लेकिन धातुओं की जो विद्युत चालकता है उसमें यदि हम टेम्परेचर को बढ़ा दें तो विद्युत चालकता जो है वो तापमान वृद्धि के साथ क्या होती है, घट जाती है। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज और समझ प्रयोगों की एक दीर्घ श्रृंखला पर आधारित है जिसे द्वारा किया गया था। तो देखिए विद्युत चुंबकीय प्रेरण के जो नियम हैं वो फैराडे और हेनरी ने दिए थे। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज और समझ जो है वो प्रयोगों की एक दीर्घ श्रृंखला पर आधारित है और ये जो सभी प्रयोग हैं वो फैराडे और हेनरी ने किए थे। तो सी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भौतिकी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किए गए पहले भारतीय कौन थे? तो देखिए चंद्रशेखर वेंकटरमन जो हैं वो भौतिकी में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय हैं। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गैल्वेनिक सेल की अधिकतम कार्यशीलता प्राप्त करने के लिए आवेश जो है वो उत्क्रमणीय रूप से गुजरता है। ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्क्रमणीय रूप का मतलब होता है रिवर्सिबल फॉर्म, कि आगे और पीछे दोनों तरफ जो है वो आवेश गुजरता है। अगला क्वेश्चन देखिए, 30 डिग्री सेल्सियस केल्विन के लगभग बराबर है। तो देखिए यहाँ पर अभी हमने देखा था टेम्परेचर कन्वर्जन में कि जो डिग्री सेल्सियस है वो बराबर होता है के माइनस दो सौ तिहत्तर। यदि हमें डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में चेंज करना हो तो इस प्रकार करते हैं। तो यहाँ पर देखिए डिग्री सेल्सियस में वैल्यू यदि 30 है और इसी को यदि हमें केल्विन में निकालना है तो ये दो सौ तिहत्तर इसमें प्लस हो जाएगा।
तो ये जो वैल्यू है वो केल्विन में निकल के आ जाएगी। तो 30 प्लस दो सौ तिहत्तर तो ये लगभग किसके बराबर हो जाएगा, 303 के। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो वैल्यू डिग्री सेल्सियस में 30 है, 30 डिग्री है, वही केल्विन में कितनी होती है, 303 केल्विन। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि किसी परमाणु के नाभिक के आकार की तुलना क्रिकेट की गेंद से की जाती है तो परमाणु की त्रिज्या लगभग कितने किलोमीटर के बराबर होगी? तो देखिए परमाणु की नाभिक जो होती है वो बहुत ही छोटी होती है, परमाणु का आकार बहुत छोटा होता है, तो इसकी त्रिज्या ज्ञात करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन यदि इसकी तुलना हम क्रिकेट की गेंद से कर दें तो इसकी जो त्रिज्या है वो लगभग पाँच किलोमीटर के बराबर होती है। तो ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ऊष्मीय ऊर्जा की एक कैलोरी यांत्रिक ऊर्जा की लगभग जूल के बराबर होती है। तो देखिए एक कैलोरी जो है वो लगभग 4.2 जूल के इक्वल होती है। तो यहाँ पर जो एक कैलोरी है उसका मान 4.2 जूल के बराबर होता है। ए ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, महो एक पदार्थ की इकाई है। तो देखिए जो महो है वो विद्युत चालकता की इकाई होती है। तो डी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो महो है वो विद्युत चालकता की इकाई होती है, विद्युत चालकता की इकाई होती है। अगला क्वेश्चन देखिए कि जब प्रकाश तरंगें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती हैं तो अपने मूल पथ से विचलित हो जाती हैं, तो इस परिघटना को क्या कहा जाता है? तो देखिए जब प्रकाश की जो किरण होती है वो यदि एक माध्यम से, यदि ऊपर अलग माध्यम है, ये पहला माध्यम है हमारा और ये दूसरा माध्यम है और ये अभिलंब है, तो यदि प्रकाश की किरण एक माध्यम से यदि दूसरे माध्यम में प्रवेश करे और वो अपने मूल पथ से विचलित हो जाए इस प्रकार से, तो इस परिघटना को हम अपवर्तन के नाम से जानते हैं। तो देखिए इसका जो मूल पथ है वो इस प्रकार से होना चाहिए था, बिल्कुल सीधी लाइन में, लेकिन ये अपने पथ से विचलित हो गई है, तो इसका मतलब ये जो घटना है इसको हम क्या कहते हैं, अपवर्तन कहते हैं। जबकि जो परावर्तन होता है वो क्या होता है कि यदि प्रकाश की किरण जिस माध्यम में सतह से टकराकर वापस उसी माध्यम में यदि प्रवेश कर जाए या वापस परावर्तित हो जाए तो वो परिघटना जो है वो परावर्तन कहलाती है। लेकिन एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करने पर यदि प्रकाश की जो किरण है वो अपने मूल पथ से यदि विचलित हो जाए तो यह जो परिघटना होती है उसे हम क्या कहते हैं, अपवर्तन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, तरंगों में द्रव्य प्रकाश तरंगें, एक्सरे, गामा किरणें, रेडियो तरंगें, माइक्रोवेव, पैराबैंगनी और इंफ्रारेड तरंगें शामिल होती हैं। तो ये सभी जो तरंगें हैं वो विद्युत चुंबकीय तरंगों के अंतर्गत आती हैं। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वयं सिद्ध किए गए नियम के अनुसार विद्युत अपघटनी विलयन से गुजरने वाली विद्युत की समान मात्रा से मुक्त विभिन्न पदार्थों की मात्रा उनके रासायनिक समतुल्य वजन के समानुपाती होती है। तो यह जो नियम है वो माइकल फैराडे ने सिद्ध किया था। तो बी ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा है और यदि अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Okay, thank you.